दोस्तों, आज हम जानने वाले हैं फैक्ट्री में प्लास्टिक कैसे बनाए जाते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो में जानते हैं प्लास्टिक कैसे बनता है। दोस्तों, प्लास्टिक एक पॉलीमर होता है जो कि पेट्रोलियम का ही प्रोडक्ट होता है। मैं आपको बता दूं कि पेट्रोलियम हम उस कच्ची तेल या क्रूड ऑयल को कहते हैं जिसे हम जमीन के अंदर से निकालते हैं, जिससे हमें डीजल पेट्रोल जैसे और भी ईंधन प्राप्त होते हैं। क्रूड ऑयल को जमीन से निकालने के बाद उसका डिस्टिलेशन प्रोसेस होता है, जहां क्रूड ऑयल को अलग-अलग टेम्परेचर में गर्म किया जाता है अलग-अलग चीज़ों को पाने के लिए। और उसी पेट्रोलियम डिस्टिलेशन प्रोसेस में नेफ्था भी हमें मिलता है जिससे प्लास्टिक बनाया जाता है। नेफ्था एक जटिल हाइड्रोकार्बन होता है जो कि कार्बन्स की ही लंबी लंबी और कॉम्प्लेक्स चेनों से मिलकर बना होता है। नेफ्था को पहले नेफ्था क्रैकिंग सेंटर में भेजा जाता है, जहां पर नेफ्था को कॉम्प्लेक्स से साधारण रूप में तोड़ा जाता है। और इसे तोड़ने के लिए सबसे पहले नेफ्था की थर्मल क्रैकिंग प्रोसेस होती है, उसके बाद क्वेंचिंग प्रोसेस और फिर कंप्रेसेशन प्रोसेस होती है, अंत में रिफाइनिंग प्रोसेस होती है। इस तरह से नेफ्था क्रैकिंग से हमें कई तरह के प्लास्टिक प्राप्त होते हैं, जैसे कि इथिलीन, प्रोपेलिन, ब्यूटाडाइन और भी बहुत सारे हैं। इसके बाद जिस टाइप का हमें प्लास्टिक चाहिए होता है उस हिसाब से विभिन्न गैसों पदार्थों के साथ रिएक्शन करवाए जाते हैं। रिएक्शन हो जाने के बाद गैस को एक चैम्बर में भेज दिया जाता है, जहां पर गैस के मोनोमर आपस में जुड़ के एक लंबी चेन बना लेते हैं जिसे हम पॉलीमर कहते हैं। और उस पॉलीमर को एक्सक्यूडर में डालकर पानी मिलाकर पॉलीमर पाउडर में बदल देते हैं और पॉलीमर बनाने का यह प्रोसेस पॉलीमराइजेशन कहलाते हैं। पॉलीमराइजेशन में अलग-अलग प्रकार के गैसों से अलग-अलग प्रकार के पॉलीमर बनाए जाते हैं जिसे हम प्लास्टिक कहते हैं। और इस प्लास्टिक का हम अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग कामों के लिए उपयोग करते हैं। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।